Hey guys, welcome to Education Key86। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है महापुरुष और उनकी समाधि स्थल से। तो ऐसे कुछ नाम हैं जो कि उनको याद किया जाता है और उनके समाधि स्थल के बारे में भी प्रश्न पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में। तो जो भी कैंडिडेट अभी रेलवे की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और एग्ज़ाम दे रहे हैं उन कैंडिडेट से, और जो एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, जीडी की और आरपीएफ की, वो कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि यहाँ से उनके क्वेश्चंस बनेंगे ही बनेंगे। दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरे वीडियो में और हम लेकर चलेंगे आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर जो भी कैंडिडेट अभी तक हमारे चैनल को देखिए सब्सक्राइब नहीं किया हो, वो प्लीज़ इस चैनल को जाकर रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का नोटिफिकेशन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक जो कि है बहुत इंपॉर्टेंट। तो चर्चा करेंगे हम आज उन सभी महान पुरुषों के बारे में, ठीक है, भारत के उन महान पुरुषों के बारे में जिनकी समाधि स्थल बनाई गई है। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरे वीडियो में लास्ट तक, ठीक है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं हर एग्जाम में, चाहे वो बैंकिंग हो, रेलवे हो या एसएससी हो। तो ये रहा आज का पहला सवाल और इस सवाल के साथ आप भी इस क्यूज में हमारे साथ बने रहिएगा। चलिए, ekta sthal किस महापुरुष की समाधि स्थल है? ekta sthal किस महापुरुष की समाधि स्थल है? ऑप्शंस है ज्ञानी जैल सिंह, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री या जगजीवन राम। तो अगर आपको आंसर पता है तो आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में जाके आंसर कमेंट कीजिएगा। चलिए दोस्तों, इसका आंसर मैं अब आपको देता हूं। आपके पास थे तीन सेकंड हर क्वेश्चन के जवाब देने के लिए, तीन सेकंड से ज़्यादा आप किसी भी क्वेश्चन पे टाइम ना दें। तो इसका आंसर है ए, ज्ञानी जैल सिंह। तो ज्ञानी जैल सिंह जो थे वो हमारे भारत के सातवें राष्ट्रपति हुए हैं और ये उन्नीस सौ बिरासी से उन्नीस सौ सतासी तक हमारे राष्ट्रपति रहे। इनका जन्म अगर बात किया जाए तो ये पाँच मई उन्नीस सौ सोलह को सिधवान में इनका जन्म हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई थी सन उन्नीस सौ चौरानवे में चंडीगढ़ में हुई थी। तो ज्ञानी जैल सिंह, जैसा कि आप इनका यहाँ पे पिक्चर देख रहे हैं, ये हैं ज्ञानी जैल सिंह। चलिए दोस्तों, ये हमारे सातवें राष्ट्रपति थे भारत के, तो इनको इनकी स्मृति के लिए याद किया जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, shakti sthal की, shakti sthal किस महापुरुष की समाधि स्थल है? एक्चुअली ये महापुरुष नहीं, ये महामहिला है, एक तरह से महान शख्सियत कह सकते हैं, ठीक है। तो आंसर है इंदिरा गांधी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको यहाँ पे आंसर आ गया होगा तो बिल्कुल सही आया है आंसर यहाँ पर।
और जो इंदिरा गांधी के बारे में तो I think मुझे लगता है कि कोई भी ऐसा कैंडिडेट नहीं होगा जो नहीं जानता होगा। इंदिरा गांधी, इनका पूरा नाम देखा जाए तो Indira Priyadarshini Gandhi was Indian political prime minister of India. Ninth of November में इनका, नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर का इनका बॉर्न है 1917 में। जी हाँ, 1917 में इलाहाबाद में जन्मी इंदिरा गांधी। और इनके जो हस्बैंड थे वो हैं फिरोज़ गांधी। ठीक है, गांधी और गैंडी में बहुत डिफरेंस था। देखिए इनका जो मैरिज था ये लव कम अरेंज हुआ था। तो दोस्तों इसको ध्यान दीजिएगा, Feroze Gandhi not Gandhi, it's Gandhi. ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा सकता है एग्जाम में कि इनके जो हस्बैंड थे वो उनका नाम क्या है इंदिरा गांधी का, तो ये है फिरोज़ गांधी। ठीक है दोस्तों, चलिए इनकी जो मृत्यु हुई थी 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी इंदिरा गांधी की। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, shakti sthal इनकी समाधि स्थल है। ठीक है, और 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को इनकी मृत्यु हुई थी। अगला हमारा जो प्रश्न है कि rajghat किस महापुरुष की समाधि स्थल है, तो आपको आंसर देना है, आपके पास है तीन सेकेंड। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। rajghat ये बहुत ही महान शख्सियत हैं और इनका अभी 150वां जन्मतिथि मनाया गया है इंडिया में। तो ये हैं महात्मा गांधी। जी हाँ, जिनका rajghat में अगर आपने थंबनेल पे जो पिक्चर देखा होगा rajghat का समाधि स्थल का, वो है महात्मा गांधी का। जी हाँ दोस्तों, महात्मा गांधी यानी कि Mohandas Karamchand Gandhi was Indian active who was the leader of the Indian independence movement. जाहिर सी बात है इनके बारे में कितनी भी चर्चा करें हम कम है। और ये जन्मे हैं 2 अक्टूबर सन अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर यानी कि गुजरात में। और इनकी जो मृत्यु हुई थी ये हुई थी 30 जनवरी 1948 में न्यू दिल्ली में। तो दोस्तों इनको नाथूराम गोडसे द्वारा हत्या की गई थी। तो इनकी जो पत्नी का नाम था वो था कस्तूरबा गांधी। चलिए इतना काफ़ी है और आगे देखते हैं। चौथा है क्वेश्चन यहाँ पर कि vijay ghat किस महापुरुष की समाधि स्थल है। तो चलिए इसका आंसर आपको देने के लिए आपके पास है तीन सेकेंड, तो फटाफट आंसर कीजिएगा। vijay ghat के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, तो vijay ghat जो है ये है लाल बहादुर शास्त्री की। जी हाँ, Lal Bahadur Shastri was the second prime minister of the India. जी हाँ, इनका जन्म जो हुआ था 2 अक्टूबर को ही हुआ था सन 1904 ईस्वी में। तो दोस्तों और इनकी जो मृत्यु हुई थी ये एक हुई थी ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ ईस्वी में। चलिए, बहुत ही इनको मैन ऑफ द पीस कहा जाता था, मैन ऑफ पीस यानी कि शांति के प्रतीक इनको बोला जाता था। ठीक है दोस्तों, तो ये है आंसर ए लाल बहादुर शास्त्री और ये है इनकी तस्वीर, अगर आप इनको देख सकें तो। ठीक है दोस्तों, बहुत ही महान शख्सियत थे। चलिए अगला हमारा जो प्रश्न है पांचवा कि kisan ghat किसका समाधि स्थल है? तो kisan ghat किसका समाधि स्थल है, ये आपको बताने के लिए आपको दिया जाता है सिर्फ तीन सेकेंड। चलिए दोस्तों, हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरे क्यूज़ में, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है सारे के सारे, और ये यहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं आपके एग्जाम में भी। चलिए तो इसका आंसर बता रहा हूँ दोस्तों, इसका आंसर है it's a Chaudhary Charan Singh. जी हाँ दोस्तों, चौधरी चरण सिंह जो हमारे भारत के पांचवें प्रधानमंत्री बने और इनका जन्म हुआ था सन 1902 ईस्वी में 23 दिसंबर को, और ये नूरपुर यानी कि उत्तर प्रदेश की एक गांव में जन्मे हैं और इनकी मृत्यु हुई है 29 मई उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में नई दिल्ली में। जी हाँ दोस्तों, ये हमारे पांचवें प्रधानमंत्री के रूप में जाने गए हैं। कौन? तो चौधरी चरण सिंह। अब अगला सवाल देखते हैं, नारायण घाट किसका समाधि स्थल है? चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में जानना आपको ज़रूरी भी है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे एग्जाम में। और जो भी कैंडिडेट एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, आरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं या फिर सीजीएल सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, वो भी कैंडिडेट इसे जरूर देख लें, क्योंकि ग्रुप डी में पूछा जा रहा है ये सवाल। और ग्रुप डी का लेवल जो है, अभी जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं जनरल साइंस या जनरल नॉलेज की, वो सारे के सारे देखे जाएँ तो उनके एसएससी सीजीएल के लेवल के पूछे जा रहे हैं। तो ये सब क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, तो आपको भी यहाँ पर आंसर बताते रहना है, क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत सारे इंपॉर्टेंट हैं। नारायण घाट किसका समाधि स्थल है? चलिए फटाफट आंसर कीजिए, तीन सेकेंड है ये आपके पास। और ये रहा आंसर गुलजारी लाल नंदा। तो Gulzari Lal Nanda was a Indian politician and the economist who specialized in the labour issues. जी हाँ दोस्तों, ये इनको भारत रत्न अवार्ड से भी नवाजा गया है और पद्म विभूषण अवार्ड से भी नवाजा गया है। इनकी तस्वीर आप जैसा कि यहाँ देख रहे होंगे, ये है गुलजारी लाल नंदा, जो कि हमारे भारत के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। He was the creator prime minister of India for two spot two short period. ये बहुत ही छोटे समय के लिए दो बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं। ठीक है दोस्तों, एक बार जब उन्नीस सौ चौंसठ में जब नेहरू जी हटे थे और एक बार जब उन्नीस सौ छियासठ में, पर ये बहुत ही शॉर्ट टर्म टर्म के लिए बने थे। इनका जन्म देखा जाए तो ये 4 जुलाई सन अठारह सौ अंठानवे को सियालकोट पाकिस्तान में इनका जन्म हुआ है गुलजारी लाल नंदा का, और ये इनकी मृत्यु हुई है 15 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को अहमदाबाद गुजरात में। तो दोस्तों ये आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के तरफ से प्रधानमंत्री बनाए गए थे उन्नीस सौ चौंसठ में और उन्नीस सौ छियासठ में। ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए बने थे।
abhay ghat किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा, इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो abhay ghat ऑप्शंस हैं शंकर दयाल शर्मा, भीमराव अंबेडकर, मोरारजी देसाई या के आर नारायण। तो आंसर है बच्चे it's a C Morarji Desai. अगर आप इनकी तस्वीर देख रहे हो यहाँ पे, तो मोरारजी जी, मोरारजी देसाई, इनका पूरा नाम था कि Morarji Ranchhod ji Desai was the Indian independence activities. ये भी इंडियन एक्टिविटीज़ में थे इंडिपेंडेंस के, और इनका जो जन्म हुआ था ये हुआ था 23 फरवरी अठारह सौ छियानवे में वलाड में। ठीक है, महाराष्ट्र में के एक वलाड वलास्ट एरिया है, वहाँ पे ये जन्मे थे और इनकी मृत्यु हुई थी 10 अप्रैल 1955 ईस्वी को मुंबई में। जी हाँ दोस्तों, और इनको भी नवाजा गया है भारत रत्न से और निशाने पाकिस्तान के रूप में भी इनको उपाधि दी गई थी। तो दोस्तों ये जनता पार्टी, जी हाँ जनता पार्टी से बिलोंग करते थे और ये चौथे प्राइम मिनिस्टर बने थे इंडिया के। जी हाँ, इंडिया के चौथे प्राइम मिनिस्टर बनाए गए थे ये। और ये आ, किस पार्टी से बिलोंग करते थे? तो जनता पार्टी से। इनका जन्म कब हुआ था? तो 29 फरवरी अठारह सौ छियानवे में और इनकी मृत्यु हुई थी 10 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे में। तो जो abhay ghat है ये किसका है? तो मोरारजी देसाई का है समाधि स्थल। चलिए अगला प्रश्न है, samta sthal किस महापुरुष की समाधि स्थल है? चलिए तो समता आपको आंसर करना है, फटाफट आंसर करते रहिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में जाके। तो देखिए ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, जगजीवन राम, चौधरी चरण सिंह, शंकर दयाल शर्मा। तो आंसर है इट्स बी जगजीवन राम। जी हाँ दोस्तों, जगजीवन राम का आप लोगों ने अगर नाम सुना होगा तो ये बहुत ही पॉपुलर थे और इनको बाबूजी के नाम से भी जाना जाता था। इनका जन्म 5 अप्रैल 1908 में चंदवा गांव में हुआ था, जो कि बिहार का एक गांव है। और ये सोलह सॉरी छः जुलाई 1986 को न्यू दिल्ली में इनकी मृत्यु हुई थी। और इनके जो एक पुत्र थे, एक पुत्री थी, जिनका नाम था सुरेश कुमार और पुत्री का नाम था मीरा कुमार, जो कि इन इस तस्वीर में आप यहाँ पर इनको देख रहे होंगे। मीरा कुमार ये लोकसभा की स्पीकर भी रह चुकी हैं। तो दोस्तों इनका जगजीवन राम इनके फादर थे और ये इनका जन्म हुआ था 5 अप्रैल 1908 में और इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ छियासी सोलह छः जुलाई को, सॉरी माफ़ कीजिएगा। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं, शांति वन किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो के आर नारायणन, ज्ञानी जैल सिंह, इंदिरा गांधी या जवाहरलाल नेहरू। तो आंसर है दोस्तों it's D Jawaharlal Nehru. Shanti Van किसके हैं? तो शांति वन है नेहरू जी का समाधि स्थल। और आप सभी को पता होगा कि हमारे पहले प्रधानमंत्री रह चुके जवाहरलाल नेहरू, ये जन्मे हैं 14 नवंबर अठारह सौ उनासी यानी कि 89 को इलाहाबाद में, और इनकी मृत्यु हुई थी 27 मई सन 1964 को न्यू दिल्ली में। जी हाँ दोस्तों, इनके पेरेंट्स का नाम था मोतीलाल नेहरू और स्वरूप, स्वरूप रानी थुसु, ठीक है, इनकी माता का नाम था। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछेगा, पूछा गया है एग्जाम में, तो इसको भी नोट कर लीजिएगा आप सभी। अगला प्रश्न है, uday bhumi किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो uday bhumi किसका है आपको बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट करके। चलिए, भगत सिंह, के आर नारायणन, चौधरी चरण सिंह या बासी लाल, बंसी लाल, सॉरी माफ कीजिएगा। तो आंसर है it's B K R Narayanan. जी हाँ, के आर नारायणन जो है वो हमारे भारत के दसवें राष्ट्रपति के रूप में जाने जाते थे और इनका जन्म हुआ था 4 फरवरी सन 1921 में उजावपुर में, और इनका जो मृत्यु हुआ था 9 नवंबर 2005 में न्यू दिल्ली में। तो दोस्तों ये भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं और इन्होंने बहुत सारी पुस्तकें भी लिखी हैं और ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के तरफ से एक बहुत ही दमदार नेता भी रह चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो इम्पॉर्टेंट थे ये सारे के सारे प्रश्न। और अगला अभी हम देखेंगे और हमारे पास हैं, उनके बारे में भी आपको फटाफट नीचे आंसर कमेंट करता रहना है। चैत्रा भूमि किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो जगजीवन राम, के आर नारायणन, शंकर दयाल शर्मा या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो आंसर है बच्चे इट्स डी भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, जो कि बहुत ही पॉपुलर थे भीमराव अंबेडकर, और वो एक journalist, economist, politician and a social reformer भी रह चुके थे। और वो दलित बुद्धिस्ट मूवमेंट के लिए एक कैंपेन चलाया था और उसको अपने संविधान में भी लेकर आए थे। इनका जन्म हुआ है 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को और इनकी मृत्यु हुई है 6 दिसंबर 1956 को दिल्ली में। और इनका पूरा नाम है भीमराव रामजी अंबेडकर। जी हाँ दोस्तों, भीमराव रामजी अंबेडकर। इनके ऊपर काफ़ी मूवीज़ भी बन चुकी है, जैसे कि अ जर्नी ऑफ सम्यक बुद्धा या फिर भीम गर्जन। तो आप लोग इस मूवी को ज़रूर देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनके बारे में जानना, क्योंकि आरक्षण को लेकर अगर बातें की जाती हैं तो इनसे रिलेटेड बहुत सारे मुद्दे उठते हैं। चलिए दोस्तों, ये हैं वो भीमराव अंबेडकर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि महाप्रयाण समाधि स्थल किस महापुरुष की से संबंधित है? तो ये है दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि हमारे भारत के पहले राष्ट्रपति बने हैं।
जी हाँ, Rajendra Prasad was the first president of the India in the office from the 1952 to 1962। इनका जन्म हुआ था 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी को और इनकी मृत्यु हुई है 28 फरवरी सन उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को पटना में। जी हाँ दोस्तों, ये भारत रत्न से नवाजे गए हैं और ये हमारे देश के पहले राष्ट्रपति के रूप में भी जाने जाते हैं। चलिए दोस्तों, अगला देखते हैं कि कर्मभूमि किस महापुरुष की समाधि स्थल है। तो कर्मभूमि है शंकर दयाल शर्मा की समाधि स्थल। जी हाँ, इनको अगर आप देख रहे होंगे तो ये हैं Shankar Dayal Sharma. Doctor Shankar Dayal Sharma was the ninth president of the India and the serving from the 92 to 1997। जी हाँ, ये 19 अगस्त से लेकर सन 1918 तक भोपाल, सॉरी 19 अगस्त को सन 1918 में, 19 अगस्त सन 1918 को भोपाल में जन्मे हैं और इनकी मृत्यु 26 दिसंबर सन 1999 में न्यू दिल्ली में हुई है। और ये हमारे देश के नौवें राष्ट्रपति के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला हमारा प्रश्न है कि veer bhumi किस महापुरुष की समाधि स्थल है? veer bhumi है राजीव गांधी जी की। जी हाँ दोस्तों, और राजीव गांधी जी के बारे में तो आप सभी को पता होना चाहिए क्योंकि Rajiv Gandhi was the Indian politician who serve the sixth prime minister of India 1984 to 1989। जी हाँ, ये हमारे देश के छठवें प्रधानमंत्री रह चुके हैं और इनको, इनके पेरेंट्स जो थे इंदिरा गांधी और फिरोज़ गांधी थे। और जो इनका जन्म हुआ था ये हुआ था 20 अगस्त सन 1944 को बॉम्बे में और इनकी जो मृत्यु हुई थी एक बॉम्ब ब्लास्ट में हुई थी 21 मई 1991 को। तो दोस्तों, ये बहुत ही यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं हमारे देश के, जो कि 40 की उम्र में ही इनको प्रधानमंत्री बनने का खिताब भी पता प्राप्त है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी है, सारी जानकारी आपको कैसी लगी यहाँ से, आप सभी ज़रूर हमें बताइएगा और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो अगर आपके दोस्तों तक जाएगा तो उनको इसकी जानकारी होगी और वो सारे एग्ज़ाम में भी ये सारे प्रश्न करके आएंगे। तो अगर आपको इन सब के इस वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों तक, सब्सक्राइब कीजिएगा YouTube channel Education key86 को। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही था। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।